हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। दोस्तों, आज बात करने वाली हूँ मैं इस ajwain के पौधे के बारे में, जो दिखने में तो सामान्य सा है लेकिन बड़ा ही गुणकारी है। आयुर्वेद में इसके बहुत सारे गुण बताए गए हैं, बहुत सारी बीमारियों से बचाता है ये पौधा। अगर हम अपने घर में इसको लगा लें तो कई सारी बीमारियों से छुटकारा मिल सकता है हम सबको। तो इसको लगाना बड़ा ही आसान है। इसको कैसे लगाया जाता है और इसके क्या फ़ायदे होते हैं मैं आगे वीडियो में बताने वाली हूँ। कई बीमारियों से बचाता है, तो वीडियो को पूरी देखिएगा, स्किप करके मत देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो आप सभी तक पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस पौधे के बारे में कुछ छोटी-छोटी सी जानकारी। दोस्तों, आपने ajwain का तो कई बार इस्तेमाल किया होगा, सभी की रसोई में, किचन में पाई जाती है ajwain. लेकिन जो ajwain की पत्तियों का इस्तेमाल होता है, इसका पौधा अलग आता है और जो हम घरों में इस्तेमाल करते हैं, रसोई में इस्तेमाल करते हैं ajwain को, वो अलग होती है। तो जब हम अपने गार्डन में लगे हुए पौधे होते हैं ajwain के छोटे-छोटे से, वो बड़े ही गुणकारी होते हैं। हम सोचते हैं कि ग्रीनरी बढ़ाने के लिए हमने ये लगाया हुआ है, लेकिन इसकी पत्तियाँ बड़ी ही चमत्कारी होती है और कई बीमारियों से हमें छुटकारा दिला सकती है। आजकल तेज़ जो मिर्च मसाले खाते हैं, तला भुना खाते हैं, उसकी वजह से एसिडिटी हो जाती है। तो उसी के लिए हम कैप्सूल वगैरह या दवाइयों का यूज़ जो करते हैं, उसको ये लगभग दूर कर देगा। आप सुबह-सुबह खाली पेट इसकी चार पत्तियाँ खाइए चबाकर, तो ये बड़ा ही असरदार है। दोस्तों, यूरिन से जुड़ी समस्याओं को भी ये लगभग दूर करता है। अगर आप इसकी चार से पाँच पत्ती चबाकर रोज़ खाएं, और अगर आप पत्तियाँ नहीं खा सकते हैं चबाकर, तो इसकी चटनी का इस्तेमाल आप अपने खाने में कर सकते हैं। इसमें आयरन होता है, सोडियम होता है, पोटेशियम होता है और कैल्शियम पाया जाता है, जो यूरिन से जुड़ी समस्याओं को दूर करता है। इसकी पत्तियों में भीनी भीनी सी खुशबू आती है, जो आपके वातावरण को बहुत ही अच्छा एक खुशनुमा माहौल देती हैं। दोस्तों, आजकल का जो वातावरण है वो धूल मिट्टी से भरा हुआ है, जिससे हम अच्छे से सांस नहीं ले पाते और कई सारे इन्फेक्शन हमारे फेफड़ों में आ जाते हैं। उन सभी से छुटकारा पाने के लिए हमें ajwain की पत्तियों का सेवन करना चाहिए और इसकी चाय भी बना के पी सकते हैं, इसका जूस भी बना के पी सकते हैं। अगर आप इसकी चाय बना के पिएंगे तो आपको फेफड़ों के साथ-साथ आपको पेट के दर्द से भी छुटकारा मिल जाएगा। आयुर्वेद में इस ajwain के प्लांट के काफ़ी सारे फ़ायदे और गुण बताए गए हैं। अगर मैं सभी बताने लगूंगी तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो और बाकी के जो इसके फ़ायदे हैं, गुण हैं, वो किसी और वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। तो दोस्तों, देखा आपने कितना गुणकारी होता है ये ajwain का छोटा सा प्लांट, और इसकी पत्तियां जो होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा गुणकारी होती हैं।
तो दोस्तों, अपने गार्डन में इस प्लांट को ज़रूर जगह दें। ज़्यादा महँगा नहीं आता है ये प्लांट, बीस से तीस रुपये का आपको मिल जाएगा। अगर आपके आसपास में ये प्लांट लगा हुआ है तो आप छोटी सी इसकी कटिंग ले आइए। पंद्रह से बीस दिन में ये आराम से ग्रो हो जाती है और ज़्यादा केयर नहीं करनी पड़ती है इस प्लांट की। आप बस इसको लगा दीजिए और इसमें गर्मियों में डेली पानी दे दीजिए। सर्दियों में ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है, ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं होती है इस प्लांट को और कोई ऐसा रोग नहीं लगता है इसमें जिससे आपको इसकी ज़्यादा केयर करनी पड़े। तो दोस्तों, इसकी कटिंग लगाना बहुत ही आसान है। कहीं से भी आप इसकी दो ढाई इंच की कटिंग ले आइए। और मैंने देखिए एलोवेरा का जेल जो होता है, मैंने उसमें इसको डिप किया है और डिप करने के बाद सिंपल सी मिट्टी में इसको लगा दिया है। लगभग जो एलोवेरा का प्लांट होता है सभी के घरों में पाया जाता है। अगर आपके पास एलोवेरा का प्लांट नहीं है तो आप इसे जो हल्दी होती है उसमें भिगोकर इसकी जो नीचे की जो नोड एरिया है उसको भिगोकर मिट्टी में लगा दीजिए, जिससे फंगस ना लगे। तो दोस्तों, एलोवेरा का जेल या हल्दी इसलिए लगाते हैं जिससे कटिंग की जो नीचे का नोड एरिया है वो सड़े ना, इसमें फंगस ना लगे। तो इसलिए इसमें ज़रूर ये लगा दीजिए जिससे अच्छे से हो जाए। अगर नहीं है आपके पास तो सिंपल सी मिट्टी में भी लगा दीजिए, उसमें भी हो जाती है। और कटिंग लगाने के बाद इसमें पानी दे दीजिए और एक हफ़्ता इसको छाया में रख दीजिए जिससे ये सूखे ना। उसके बाद आप इसे किसी सेमी शेड एरिया में रख सकते हैं। तो छाया में रखने का फ़र्क ये होता है दोस्तों, देखिए जो आपको ग्रीन नज़र आ रहे हैं मेरे प्लांट पॉली बैग में, वो छाया में रखे हुए थे और जो आपको येलो येलो सी पत्तियाँ नज़र आ रही हैं, ये थोड़ा सा धूप में रखा हुआ प्लांट था। तो अब तेज़ धूप पड़ रही है, उसकी वजह से इसकी पत्तियाँ जो हैं वो पीली पड़ गई। तो ये बस फ़र्क होता है, वरना कुछ और ज़्यादा फ़र्क नहीं होता है इसमें। तो थोड़ी सी सेमी शेड एरिया इसको दे दीजिए, जिससे इसकी जो पत्तियों का कलर है वो अच्छे से बना रहे। कटिंग लगाने के बाद हम इसमें पानी दे देंगे और ये जो कटिंग आप देख रहे हैं, ये मेरे यहाँ पे बंदर आते हैं, उन्होंने ही तोड़ दी थी और सूखी हुई नीचे पड़ी हुई थी, तो इसको भी मैं लगा दूँगी, ये भी आराम से हो जाएगी। इसकी कटिंग बहुत ही आसानी से हो जाती है और आसपास में भी आप इसके पेड़ जो हैं, पौधे हैं, वो दे सकते हैं, क्योंकि बहुत तेज़ी से ये प्लांट फैलते हैं। छोटी छोटी कटिंग अगर आप लगा दें तो ढेर सारे प्लांट आपके थोड़े ही दिन में बन जाएँगे। तो दोस्तों, ये थी एक छोटी सी जानकारी आप सभी के लिए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा। फिर मिलती हूँ आपसे किसी नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.